हाई दोस्तों मैं हूँ जूसी सिंग और आपका मेरे चैनल पर स्वागत है तो आज मैं बनाने वाली हूँ शाही पनी और वो भी बड़े आसान तरीके से तो मैंने यहां को सबजें लिया है जैसे दो प्याज, दो टमाटर, चार से पांच हरी मिर्च और चार से पांच लेसन की कलिया और एक छोटा टुकरा अद्रग और साथ में मैंने काजू भी लिया फिर मैं इन सब का पेश्ट बना लूँगी यह मैंने प्याज, अद्रग, लहस्ण और हरी मिर्च का अलग पेश्ट बना लिया और यह मैंने तमाटर और काजू का अलग पेश्ट बना लिया फिर मैंने कड़ाई को गरम किया, उसमें एक बड़ी चम्मज घी डाली, साथ में मैंने डाला है बटर, आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, फिर मैं यहां कुछ खड़े मसाले ले रहे हूँ, जैसे जीरा, लॉंग, काली मिर्च के दाने, एक टुकरा दाल चेने, और लाज, अद्रग, लहसन और हरी मिर्च का वो भी यहां डाल दूँगी, उसके बाद मैं इसे चार से पांच मिनट के लिए अच्छे से सौती करूँगी, क्योंकि मसाली जितने अच्छे से भूने है उतना टेस्ट अच्छा आएगा, तो मैं इसे कवर करके चार से पांच मि दाल मिर्च पॉडर डाले हैं, फिर मैं इसे भी एक मिनट के लिए सौते करूंगे, उसके बाद मैंने यहां तीस्पून धनिया का पॉडर डाले है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर रही हूं, उसके बाद मैंने जो तमाटर और काजू का पेष्ट बनाया था, वो भी यहां दाल रही हूं, इसमें दूरा पाणी डालके मैंने अच्छे से डाल दी है, इसमें और अब इसे भी तीन से चार महिरे तक अच्छे से भुलना है, उसके बद मैंने यहां स्वाद अनुसा नमक डाला है, और साथ में एक चमज कसूरी मेथी, इन सब को अच्छे से मिक्स कर कर लोंगी और फिर इससे ढबकर लगा के तीन से चार मिनट पे लिए को खोने दोंगे उसके बाद ये थोड़ा थोड़ा थेल छोड़ देगा फिर मैंने यहां पर दो चम्मच दही यूज किया है अब इसे भी मिक्स कर लोंगी अच्छे से अब उसके बाद में एक टीस्पून चीनी यूज कर ली हूँ और इसे भी मिक्स कर लोंगे फिर मैंने यहां दूद का यूज किया आप चाहे तो क्रीम भी डाल सकतें तो मेरे पास यह दूद था तो मैंने इसे डाल दिया मैंने यहां पर पानी का यूज बिलकुल भी नहीं किया है फिर उसके बाद इसे अच्छे से और 2-3 मिनिट के लिए पका लोगी फिर उसके बाद मैं यहां 200 गराम पनी डाल रही हूं फिर पनीर डालने के बाद मैं ऐसे एक दो मिनिट के लिए और अच्छे से सौते कर लोगी सारे मसालों को अच्छे से मिला लोगी उसके बाद मैंने आधी छोटी चमच यहां गरम मसाला पौडर डाला है फिर एक मिनिट के बाद मैं गैस बन कर दोंगी और ये साही पनीर बनकर तयार हो गई है और फ्रेंड्स ये खाने में बहुत ही स्वादिश लगती है आप भी ऐसे ट्राइ जरूर करें आप इसे रोटी के साथ, पराटे के साथ, किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हैं तो अगर आपको ये रेसेपी फसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें